Good morning students. The first chapter in EVS is going to school. In this chapter we will study how do different children living in different areas go to their school. Uh, now look at the picture. अब हम इस पिक्चर में देखते हैं कि असम में रहने वाले जो बच्चे हैं वो किस तरह से अपने स्कूल जाते हैं। बच्चे बताते हैं कि असम जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेन होता है और कभी-कभी तो इतनी ज़्यादा बारिश हो जाती है कि उनके नीज तक, घुटनों तक जो है पानी भर जाता है, लेकिन वो फिर भी अपने स्कूल जाते हैं। अब इस पिक्चर में देखिए आप कि जो स्टूडेंट हैं उन्होंने एक हाथ में अपना बुक पकड़ रखा है और दूसरे हाथ में उन्होंने क्या कर रखा है, जो बैम्बू ब्रिज है उसे होल्ड करके रखा है। लेकिन अब ये बच्चे क्या होते हैं, इस बैम्बू ब्रिज को बहुत ही ज़्यादा क्विकली पास कर देते हैं। अब नेक्स्ट पिक्चर में हम देखते हैं कि लद्दाख में किस तरह से बच्चे अपने स्कूल जाते हैं। तो लद्दाख में जो बच्चे हैं वो बताते हैं कि every day we have to cross the river to get to school, कि हमें हर दिन एक बड़ी रिवर, बहुत ज़्यादा गहरी और बहुत ज़्यादा वाइड रिवर को क्रॉस करना पड़ता है अपने स्कूल जाने के लिए। और ये जो रिवर है इसे क्रॉस करने के लिए क्या इन्होंने सिस्टम बनाया हुआ है, इन्होंने ये जो है इस रिवर को ट्रॉली की मदद से, ये आप देख रहे हैं पिक्चर में कि एक ट्रॉली बनी हुई है, ये इस रिवर को बच्चे जो हैं इस चार पांच बच्चे इस ट्रॉली में बैठ करके जो है स्कूल को, नदी को पार करते हैं और अपने स्कूल को जा सकते हैं। और ये जो ट्रॉली है ये रिवर के अक्रॉस किससे, एक आयरन रोप से बंधी हुई है और ये जो आयरन रोप है वो दोनों साइड पे किसी बड़े स्टोन से टाइटली बंधी हुई है। ये बीच में आप देख पा रहे हैं कि ये एक पुली है जिसकी मदद से आपकी ट्रॉली जो है ये इस रोप पर मूव कर सकती है। तो इस तरह से लद्दाख में रहने वाले बच्चे ट्रॉली में बैठ के अपने स्कूल को जाते हैं। Now look at the next picture. आप लोग हरिद्वार में रहते हैं, आपने इस तरह के ब्रिज देखे होंगे, जैसे कि सिंहद्वार पे भी एक ब्रिज है जो कि नदी के ऊपर बना हुआ है। अब ये जो ब्रिज है ये यूजुअली किससे बने होते हैं, ये सीमेंट से बने हुए थे, सीमेंट से बने हुए होते हैं, ब्रिक से बने होते हैं, आयरन रॉड से बने होते हैं। तो इस ब्रिज को पार करके भी हम लोग एक साइड से दूसरे साइड जा सकते हैं। अब नेक्स्ट पिक्चर है ये केरला का। अब केरला में बच्चे किस तरह से जा रहे हैं अपने स्कूल। केरला में जो है बच्चे वो वल्लम, वल्लम क्या होता है, एक तरह का लकड़ी का जो है बोट होता है। तो बच्चे कैसे जा रहे हैं, इस बोट में बैठकर रिवर को क्रॉस करके अपने स्कूल जाते हैं। तो वल्लम क्या होता है, एक बोट होता है और कहाँ पाया जाता है ये, केरला में। इस बोट को हम क्या कहते हैं, वल्लम कहते हैं।
नेक्स्ट पिक्चर है हमारा राजस्थान का। अब इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि जो बच्चे हैं जो डेजर्ट एरिया में रहते हैं, यानी कि जो राजस्थान में रहते हैं, उन्हें क्या होता है, there is a sand all around. वहाँ क्या होता है, हर जगह बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। It get very hot in the day. और ये जो मिट्टी है ये दिन में क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। We ride in the camel cart to reach the school. तो बच्चे बताते हैं कि दिन में, क्योंकि बच्चे क्या होता है, सुबह का स्कूल होता है, दिन में वो घर जाना होता है उन्हें, तो क्या करते हैं वो, वो एक कैमल कार्ट में जाते हैं, यानी कि ऊँट की गाड़ी में बैठ के जाते हैं। नेक्स्ट is bullock cart. ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये प्लेन्स का पिक्चर है। प्लेन्स मतलब समतल एरिया जो होते हैं, जैसे कि हरिद्वार भी क्या है, प्लेन्स एरिया में आता है। तो प्लेन्स में रहने वाले बच्चे कैसे जाते हैं, ये लोग किसकी मदद से जाते हैं, ये बुलक कार्ट की मदद से जो है अपने स्कूल जाते हैं। We ride in our bullock cart going slowly through the green fields. अब बच्चे बता रहे हैं कि वो हरे हरे खेतों से इस बुलक कार्ट में बैठ के अपने स्कूल जाते हैं। If it is too sunny और raining we use our umbrella. अगर दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है या बारिश होती है तो वो अपना अम्ब्रेला यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो आप पिक्चर में देख सकते हैं कि बारिश हो रही है या धूप होता है तो ये बच्चे कैसे हैं, एक बुलक कार्ट में बैठकर बहुत सारे बच्चे अम्ब्रेला लेकर अपने स्कूल को जा रहे हैं। अब नेक्स्ट है बाइसिकल राइड। अब बाइसिकल्स में इस पिक में आप देख रहे हैं कि बहुत सारी गर्ल्स जो हैं ग्रुप बनाकर बाइसिकल्स से जा रही हैं। कई सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे क्या होता है, जहाँ पे स्कूल जो है बहुत ज़्यादा दूर होता है, तो गर्ल्स को यूजुअली परमिशन नहीं होती है कि वो इतना दूर स्कूल ज्वाइन करें। लेकिन अब क्या है, अब गर्ल्स भी जो हैं स्कूल पढ़ना चाहती हैं तो वो लोग कैसे जाते हैं, वो लोग झुंड में यानी ग्रुप्स में बाइसिकल के थ्रू भी वो लोग अपने स्कूल को जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा जुगाड़। What a vehicle. अब जुगाड़ क्या है, जुगाड़ एक तरह का स्पेशल ट्रांसपोर्ट है। It sounds foot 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 when it run. और जब भी ये व्हीकल चलता है तो कैसी साउंड आती है, foot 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 foot. Is it not something special? क्या ये आपको स्पेशल नहीं दिख रहा है? The front look like a motorcycle but the carriage at the back is made up of the planks of wood. जो इसका आगे का हिस्सा है वो क्या है, एक तरह की मोटरसाइकिल है, लेकिन जो इसका पीछे का कैरिएज है वो क्या है, वो वुड से बना हुआ है। तो कुछ बच्चे इस व्हीकल, एक स्पेशल टाइप का व्हीकल है जो कि कहाँ चलता है, हमारे गुजरात में चलता है, इस पे बैठकर अपने स्कूल जाते हैं।
अब इसके बाद आप देख रहे हैं कि एक बहुत ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट है। तो कुछ बच्चे क्या होते हैं, इस तरह के डेंस फॉरेस्ट से होकर भी अपने स्कूल्स को जाते हैं। इस डेंस फॉरेस्ट में क्या होता है, इन्हें बहुत ज़्यादा कई बार क्या होता है, सनलाइट भी यहाँ पे नहीं होती है, थोड़ा डार्कनेस भी होती है, इन्हें बहुत ज़्यादा यहाँ पे लोनली भी लगता है। तो ये बच्चे कैसे करते हैं, ग्रुप बना करके एक साथ इस डेंस फॉरेस्ट को भी क्रॉस करते हैं अपने स्कूल जाने के लिए। और इस फॉरेस्ट में जाते हुए इनको एकदम सन्नाटा यानी साइलेंस दिखता है, साइलेंस होता है केवल, और केवल यहाँ पे क्या होती है, बर्ड्स और अदर क्रिएचर की आवाज़ इन्हें सुनाई देती है, उसके अलावा इन्हें कुछ भी सुनाई नहीं देता। नेक्स्ट है हमारा मूविंग ऑन the snow. अब आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये पिक्चर है नॉर्दर्न हिल्स की। अब इस पिक्चर में देखिए आप, बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो किस तरह से स्नो में फंसे फंसे जा रहे हैं। यहाँ पे जो नॉर्दर्न हिल्स है वहाँ पे क्या है, बहुत सारा स्नोफॉल होता है। अब स्नोफॉल में जाने के लिए क्या होगा, इन बच्चों के पैर भी आप देख सकते हैं कि जो स्नो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है और बच्चों के पैर भी क्या है इसमें सिंक हो जाते हैं, यानी कि फंस जाते हैं। और कई बार क्या होता है, जब ये स्नो जो है जब तक सॉफ्ट रहती है तब तक इनके पैर इसमें फंस जाते हैं, लेकिन जब ये आ, लेकिन जब ये आपका स्नो हार्ड हो जाती है तो क्या होता है, ये बच्चे इसमें फिसलने का खतरा भी रहता है, कई बार फिसल जाते हैं बच्चे, कई बार गिर जाते हैं, लेकिन इतनी परेशानियों के बाद भी ये जो है अपने स्कूल जाते हैं। Now Rocky path. अब आप सबको पता है कि उत्तराखंड में क्या है, बहुत सारे माउंटेन्स हैं, तो माउंटेन्स में चलना इतना इजी नहीं होता। हम प्लेन्स में तो बहुत इजीली अपना रोड से, आप लोग अपना रिक्शा आता है, बाइसिकल से, या फिर आप अपने पेरेंट्स के साथ वॉक करते हो, बहुत आसानी से आ जाते हैं। लेकिन उत्तराखंड में जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टोन्स हैं, रॉक हैं, वहाँ पे आप इस तरह नहीं आ सकते हैं। लेकिन ये जो बच्चे हैं इन्हें इतनी प्रैक्टिस हो जाती है कि आराम से इसको क्रॉस कर जाते हैं। तो इस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा कि किस तरह से जो बच्चे हैं वो अपने स्कूल्स को जाते हैं।